जय माता के सभी भक्तों को जय श्री राम। आप सभी के प्यार से फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई होंगे, सुरक्षित होंगे और स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज आज की जो हमारी वीडियो है, आज मैं आपको बताने वाली हूँ माता काली का एक ऐसा महा उपाय। अगर आपके शरीर पर कोई नेगेटिविटी बैठी है, आपके शरीर पर जो है कोई प्रेत आत्मा का साया है, तो कौन सा ऐसा उपाय आपको अपने नहाने के टाइम के करना है जिससे आपके शरीर का उतारा हो सके, शरीर के अंदर होने वाली जो गलत प्रक्रियाएं हैं या किसी तरह के आपके शरीर पर निशान पड़ते हैं, कोई गलत संभोग की क्रियाएं आपके साथ होती हैं, या फिर आपको महसूस होता है कि आपका शरीर जो है भारी भारी रहता है, रिश्तेदार, भाई, सगे संबंधी, माता पिताओं के साथ आपको संबंध होते हुए दिखाई देते हैं, गलत तरीके के दृश्य आपको जो है आते हैं या सपने महसूस होते हैं, साया महसूस होता है, निशान पड़ते हैं शरीर पे, ये सब के सब अगर चीजें आपके साथ हो रही हैं तो कौन सा ऐसा उपाय आपको करना है जिससे जो है आपके उतारा हो सके और माता काली आपकी रक्षा कर सके। अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe करके रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आपके फोन में पहुंच जाए और ऐसी ही माता से जुड़ी हुई जानकारियां मैं आपको बताती रहती हूँ, देती रहती हूँ। तो बात करेंगे कि किस तरीके से उतारा करें। जब भी हमारे शरीर पे नेगेटिविटी होती है तो हमारा शरीर खुद ब खुद हमें जो है संकेत देता है। संकेत मतलब जैसे मैंने पहले ही बताया कि आपको जो है गलत प्रकार के संभोग के दृश्य दिखाई देना, निशान पड़ जाना, खरोंचे आ जाना, शरीर के अंदर अलग अलग तरह के मोमेंट होना, वॉमिटिंग लग जाना, दस्त बहुत ज़्यादा होना, कब्ज हो जाना, पेट में गुब्बारा सा मतलब फूल जाना और पेट के अंदर जो है गोला सा घूम जाना, ये सब की सब चीज़ें अगर होती हैं और ये कंटिन्यू हो रही है, रेगुलर हो रही है और आप जितना पूजा पाठ करते हो उतने ही ज़्यादा हो रही है, उतने परेशान हो रहे हो, तो इसका उतारा जो है माँ काली का मैं बताऊंगी। तो आपको क्या करना है। माता काली जो है कलयुग की जागृत देवी है। तंत्र मंत्र यंत्र जो भी आपके ऊपर जादू टोना कोई भी करता है या हो जाता है, या बाई चांस कहीं से चौराहों से, चिमानों से या कहीं सुनसान जगहों से, शमशान का की जगहों से कहीं से भी लग जाता है या कोई खिलाया पिलाया होता है, तो सब की काट करती है माता काली। सब तरह के भूत प्रेतों को दूर भगाती है माता काली। तो क्या ऐसा उपाय करें जिससे माता काली हमारी रक्षा करे और हमारे शरीर का उतारा हो जाए। मैं बात करूंगी, बहुत ही गहरी ये बात है क्योंकि मुझसे एक लड़की ने पूछा था और वो लड़की जो है मुझे बार बार बोल रही थी कि गुरु माँ कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे जो है हमारा शरीर हल्का हो जाए, तुरंत हमारा शरीर हल्का हो जाए, क्या करना है। अब आपने क्या करना है, मेरी बातों को ध्यान से सुन लेना, गौर से, और नोट कर लेना। आपने क्या करना है, जब आप नहाओगे पूरे वस्त्र उतारने हैं आपने। नहाते हुए की बाल्टी में मैं उपाय बताऊंगी। नहाने की बाल्टी में आपको क्या करना है, नहाने की बाल्टी में थोड़ा सा गंगा जल डालना है। इतना सा गंगा जल, जैसे कि एक दो ढक्कन या आधा गिलास आप गंगा जल डाल दीजिए अपने नहाने की बाल्टी में। दूसरी चीज आपने डालनी है तीन लौंग, तीन लौंग डालनी है। उन लौंग को बाद में उठाना भी है, उसी के अंदर डालने के बाद तीन लौंग डालनी है। थोड़े से आपको डालने हैं सफेद तिल, एक मुट्ठी तिल अपने सिर के ऊपर से सात बार उतारने हैं, उसको जो है आपने पानी में डाल देना है। और डालने हैं दो जो है तुलसी के दल, तुलसी के पत्ते। अब आपने क्या करना है, और थोड़ा सा कच्चा दूध, थोड़ा सा गाय का कच्चा दूध, ये पांच चीजें आपने ले ली, पानी में डाल दीजिए, बाल्टी भर दीजिए, निवस्त्र हो जाइए। नहाने से पहले जो है आपने क्या करना है, ये सारी सामग्री अपने बाथरूम में ही रख लेनी है, सारा सामान, और उनको जो है डाल दो बाल्टी में, नहाने वाले बाल्टी में। अब आपने जब आप नहा रहे हो, जब आप नहाओगे तो आपने जो जल है वो अपने ऊपर डालना है तीन बार, तीन मग्गे जो है आपने या तीन लोटे अपने सिर के ऊपर डालिए। ओम क्रीम कालकाय नमः इस मंत्र का जाप करिए। अगर नहीं आता है तो जय माता की भी बोल सकते हो, ओम नमः शिवाय मंत्र का भी आप जाप कर सकते हो। अपने ऊपर तीन बार डाल दीजिए और जो तुलसी दल और लौंग है उनको आपने उठा लेना है। जब वो नीचे गिरते हैं तो उनको उठाना है, जैसे कि मतलब उनको नाली में नहीं जाने देना है। तुलसी दल और आपके लौंग, उन दोनों चीजों को उठा लेना है, आपने नाली में नहीं जाने देना है। उठाने के बाद जो है उनको अपने ऊपर से इक्कीस बार उल्टा उतारा करना है एंटी क्लॉकवाइज। उतारने के बाद जो है उसको बाहर किसी मिट्टी के अंदर दबा दीजिए, तो लौंग भी दबा दीजिए और जो है तुलसी के दल भी आप दबा दीजिए। कहीं भी बाहर, कहीं भी कोई भी खाली स्थान हो, चुपचाप जाकर जो है नहा धोकर जाकर चुपचाप जो है वहां पर दबा दीजिए। पीछे मुड़कर नहीं देखना है। कहीं भी कोई अगर टोकता है तो वो टोक लगते ही आपका जो उतारा है वो खंडित हो जाएगा। उतारा चुपचाप करना है, गुप्त करना है, किसी को नहीं पता चलना चाहिए। लगभग इक्कीस शनिवार आपने ये उपाय करना है। आपके शरीर पर जितना भी कोई जादू टोना किया हो, कोई भी खिलाया पिलाया गए हो, कोई भी तंत्र विद्या की गई हो, शरीर जो है भारी रहता हो, निशान पड़ते हो शरीर के ऊपर, नेगेटिविटी गंदे काम करती हो, संभोग के दृश्य आपको दिखते हो या शरीर के अंदर जो है पीरियड्स आ जाते हो, बार बार आपको जो है मेंस्ट्रुअल पीरियड की शिकायत रहती है, सब की सब समस्याएं इस उतारे से दूर हो जाएगी। माता काली का ध्यान कीजिए। उसके बाद नहा धो के जब आपने ये सारा उपाय कर दिया, आते ही घर में माता काली की जोत लगा दीजिए। ज्योति लगाइए माता की सरसों के तेल की, और सरसों के तेल की जोत लगाकर माता के आगे बैठकर काली चालीसा का पाठ करो। सात बार काली चालीसा का पाठ करो और दो कपूर के ऊपर जो है दो लौंग फिर से जला दीजिए। माता को भोग दीजिए, माँ से प्रार्थना कीजिए कि माँ मेरे शरीर पर जो भी नेगेटिविटी है, जो भी समस्या है उसको दूर कीजिए, मेरा ये भोग स्वीकार कीजिए और मेरी ये प्रार्थना जो है आपके श्री चरणों में मैंने लगाई है। इस प्रार्थना से मेरे शरीर के ऊपर होने वाली जो नेगेटिविटी है, कोई भी तंत्र विद्या है या कोई भी किसी भी तरह की काली विद्या की गई है या कोई हो गई है या लग गई है, कहीं से भी लगी है या बाहर की है या घर की है, उसको दूर कीजिए। मेरा ये जो है अरदास और ये मेरा भोग स्वीकार कीजिए। इस तरीके से करके मत्था टेको माँ के आगे और तीन बार अपने सिर के ऊपर से लेकर पैरों तक अपना हाथ फेरो। तीन बार, तीन बार मत्था टेकना है और ऐसे हाथ लेकर जो है सिर तक आपने फेरना है। माँ से प्रार्थना करनी है, हाथ जोड़कर विनती करनी है, आंसू आते हो आंसू करने हैं और बोलना है कि माँ मैं अब दुखी हो गई हूँ, परेशान हो गई हूँ, आपने जो, जो है देवताओं के काज सवारे हैं, आपने सबको ही जो है अपनी शरण में लिया है, तो मुझे भी शरण में लीजिए, मेरी ये प्रार्थना स्वीकार कीजिए। देखना आपकी प्रार्थना माता रानी जरूर स्वीकार करेगी, कष्टों को हरेगी, दुख दर्दों को दूर करेगी और आपके शरीर के अंदर भी आपको हल्का महसूस होगा। करके देखिए और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, Share करें और ऐसी ही वीडियो आपको मिलती रहे तो चैनल को जरूर Subscribe करके रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में तुरंत पहुंच जाए। चलिए, जय माता रानी की।